हेलो फ्रेंट्स, विल्कम तो मैं चैनल अंजना लाल अल्टडी फ्रेंट्स, निरक्षर्ता हमारे देश की एक बहुत गंभीर समस्या है आज मैं इसी समस्या पर निबंद का वीडियो लेकर आई हूँ मेरे निबंद का सिर्सक है निरक्षर्ता एक अभिशा तो चलिए वीडियो ल्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स वीडियो ल्टार्ट करने से पहले मैं ये कहना चाहूंगी कि यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, कमेंट, सेंट, स्क्रेयर कीजएगा और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर दिजिएगा साथ ही वेल आइकन को प्रेस करना नहीं पूलिएगा जिससे आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे तो चलिए समय न बरबाद करते हुई सबसे पहले वीडियो एक स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लिखेंगे रूप रेखा रूप रेखा में लिखेंगे प्रस्तावना निरक्षर्ता एक अभिसाव निरक्षर्ता के दुस्परिनाम निरक्षर्ता दूर करने के उपाय और अंत में हम लिखेंगे निसकर्स प्रस्तावटां में लिखेंगे निरक्षरता का सामानी अर्थ है अक्षरों की पहचान ना होना जो व्यक्ति पढ़ना लिखना बिल्कुल नहीं जानता अपना नाम तक नहीं लिख पढ़ सकता उसे निरक्षर कहा जाता है निरक्षर व्यक्ति ना तो संसार को जान सकता है और ना ही अपने साथ होने वाले लेकित विवहार को समझ सकता है इसलिए निरक्षरता को अभिशाफ माना जाता है इसके बाद लिखेंगे निरक्षरता एक अभिशाफ हमारा देश भारत सधियों तक परतंत्रता की गपेडियों में जक्रा हुआ था आज के युग में प्रवेश करने वाले ज्ञान विज्ञान की इस प्रगती सेल युग में भी कोई व्यक्ति या देश निरक्षर हो तो इसे एक त्रास्दी के लिएवा कुछ नहीं कहा जा सकता प्रन्तु यह तत्य सत्य है कि स्वतंत्र भारत में सिक्षा का विल्तार हो जाने पर भी भारत में निरक्षरों तथा अनपड़ों की बहुत अधिक संख्या है हमारे देश में प्राधिन्ता के काल में लिक्षन सो विधाओं का नितांत अभाव था निरक्षर्टा के कारण उस समय बंदुआ मजदूर, जमिनदारी प्रथा, सोसन, उतपीरन, आर्थिक विशमता एवं अंधिश्वास की अधिक्ता थी देश का गुलामी में जक्डे रहना भी निरक्षर्टा का एक कारण था इसी कारण आजादी के बाद साक्षर्टा के अनेक कार्यक्रम चलाए गए अब हम लिखेंगे निरक्षर्टा के दुस्परिनाम इसके क्या दुस्परिनाम हो सकते हैं निरक्षर व्यक्ति का संपुर्ण जीवन कर्ष्टों से भड़ा होता है वह न तो अपने किसी प्रियजन को पत्र लिख सकता है और ना ही किसी का पत्र पढ़ सकता है वह किसी दस्तावेज पर हस्ताक्षर तक नहीं कर सकता इसलिए लोग उसको अंगूठा चाप या अंगूठा टेक कहते हैं निरक्षर व्यक्ति किसी से अपने दिल की भात भी नहीं कर सकता क्योंकि उसे किसी भी विशे पर ठीक से बोलना नहीं आता निरक्षर व्यक्ति का कोई भी सम्मान नहीं करता हमारे देश में निरक्छर्ता ग्रामीन छेतर में अधिक है सहरी छेतर में निरक्छर्ता का प्रतिसत कम है या निरक्छर्ता का एक दुस्परिनाम है यह जानते हुए भी कि निरक्षर व्यक्ति को तरत्र की विशमताओं का सामना करना पड़ता है वे लोग साक्षर बनने का प्रयास्त नहीं करते है अब हम लिखेंगे निरक्षरता दूर करने के उपाए यदि हमें प्रगती तथा विकास के मार्ग में आगे बढ़ना है तो हम सब को साक्षर बनना होगा अर्थात निरक्षरता को समाप्त करना होगा इस दिशा में अनेक कदम उठाए जा सकते हैं आजकर सरकार की ओर से साक्षरता अभ्यान भी चलाए जा रहे हैं महानगरो, नगरो तथा गाओं में सिक्षित लोग अक्षितों को पढ़ा रहे हैं इसके लिए सर्व सिक्षा सिविर भी लगाए जा रहे हैं अधिकतर लोग, निरक्षर लोग मेहनत मजदूरी करने वाले होते हैं घरेली उस्त्रियों के लिए दोफ़र के खाली समय में पढ़ने लिखने की मुफ्त विवस्ता की जाती है निरक्षर लोगों को सिक्षा समगरी भी उपलब्द निसुल्क कराई जाती है अंत में हम निसकर्ष लिखेंगे निसकर्स में हम लिखेंगे आज का यूग, कंप्यूटर वो इंटरनेट का यूग है ऐसे विकास सील समय में निरक्षर्टा का होना देश के नाम पर तथा स्वैम के नाम पर कलंक है अतह हम भारतवासियों का या परम करतब्य है कि हम साक्षर होकर दूसरों को भी साक्षर करें और सर्वसिक्षा अभियान का हिस्सा बने तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में नेक्ट आपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई